कहानी की शुरुआत में हम डिक हार्पर नाम के एक आदमी को देखते हैं जो ग्लोबाडाइन मीडिया कंपनी के लिए काम किया करता है और वो इस कंपनी का बाई हाथ है यानी सीईओ है। वहीं दूसरी तरफ उसकी बीवी जेन एयरपोर्ट में छोटी मोटी नौकरी करती है। वो एक कस्टमर से कहती है, मैंने कितनी मुश्किल से आपका वीजा एक्सेप्ट किया और आपको ये भी पता नहीं कि रशिया जाने के लिए पासपोर्ट भी लगती है। क्या एयरपोर्ट में आपको नंगा करके तलाशी लिया गया? शायद आप ही ने अपने आटो झाटो में कोई हथियार छुपा कर रखा था। नहीं नहीं मैडम, मेरे पास तो सिर्फ एक ही हथियार था, वो भी लीगल। तो फिर मैं इसकी भरपाई के लिए आपको फ्री में दारू की कूपन्स दे पाऊंगी। हमें पता चलता है कि उन दोनों का एक बेटा भी है और घर के काम के लिए उन्होंने गंगूबाई को भी रखा है, जो कि उनके घर के साफ सफाई के साथ साथ डिक को यानी डिक हार्पर को कभी कभी मसाज भी कर देती है। खैर उनका कुत्ता भौंकता बहुत है, इसलिए डिक उसे एप्पल की मंगलसूत्र पहना देता है, जिसको पहनकर भौंकते ही उस कुत्ते को एक तेज बिजली का झटका लगता है। डिक को कंपनी की तरफ से हराम का घर और बगीचे में लगाने के लिए हराम का घास फूस भी मिला था। वो जब ऑफिस जा रहा था तभी उसका एक दोस्त नई मर्सिडीज लेकर उसके पास आता है। ओहो नई गाड़ी, हाँ ये मेरी नई मर्सिडीज है, आज ही जर्मनी से खास मंगवाई है मैंने। चलती कैसी है? मर्सिडीज है, ये देखो मर्सिडीज, बोलो जुबा केसरी। दाने दाने में केसर का दम। मेरी भी गाड़ी कम नहीं है बिमल, चलना नहीं हिलना नहीं, वहीं पर ही खड़ी रहो। अब डिक की इन सारी बकवास को देखकर उसका दोस्त वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद डिक अपने ऑफिस पहुँचता है, जहाँ पर एक लड़की उसके पास आकर कहती है कि तुम्हें बॉस ने अपने केबिन में बुलाया है। हाँ सच, मैं तो खुशी से पागल हो जाऊंगा, देखो ना मेरे दांत में कुछ फंसा हुआ तो नहीं है, कल ही बासी गोभी खाया था। इसके बाद लिफ्ट में वो अपने दोस्त जू से बात करता है, जो कहता है कि बिल के साथ बहुत बुरा हुआ। हाँ मुझे भी उसके मौत पर बहुत बुरा लगा, क्या पता अब बिल की जगह पर किसको प्रमोशन मिलेगी, वो तो देखते ही तेरी पतलून गीली हो जाएगी। उसकी मुस्कान को देखकर हमें पता चलता है कि हो ना हो उसे ही आज प्रमोशन मिलने वाला है। जब वो बॉस के केबिन पहुंचता है तब तक बॉस वहां से जा चुके थे, इसलिए कंपनी के मैनेजर ही उसे खुशखबरी देते हैं। वो हाथ मिलाने के लिए बावन गज से हाथ उठाते हैं और डिक उसके पास जाकर उससे हाथ मिलाता है। डिक से वो कहता है कि तुम्हें प्रमोशन मिला है और बॉस ने सोमवार को तुम्हें अपने घर पर बुलाया है, वो भी अकेले। जिसको सुनकर डिक के मन में लड्डू फूटता है। घर पहुंचकर वो अपनी बीवी को नौकरी छोड़ने के लिए कहता है, तुमने अभी तक मुझे पैरागॉन की एक चप्पल भी लाकर नहीं दिया और आज कह रहे हो कि मैं नौकरी छोड़ दूं। हाँ जानू, मुझे बॉस ने उनके घर पर अकेला बुलाया है, देखना मैं तरक्की करके ही आऊंगा। अगले दिन वो अपने बॉस शक्ति चट्टोपाध्याय के घर पहुंचता है, जहां पर उसके बॉस उससे उसका निकनेम पूछते हैं। वो कहता है कि लोग मुझे प्यार से पलटू कहकर बुलाते हैं क्योंकि बचपन में मैं लड़कियों को बहुत पलट पलट कर देखता था। खैर इसके बाद बॉस शक्ति चट्टोपाध्याय और शकुनी मामा डिक के साथ मीटिंग करते हैं। बॉस कहते हैं कि हम तुम्हें एक बढ़िया काम देने जा रहे हैं और आज की टीवी शो में तुम हमारी तरफ से इंटरव्यू दोगी। तभी शकुनी मामा कहता है कि हम तुम्हें सब कुछ समझा देंगे। जिसके बाद ऑफिस में उसे हरे पर्दे के सामने मेकअप करके बैठा दिया जाता है।
दूसरी तरफ मनी लाइफ प्रोग्राम के होस्ट जब डिक से ग्लोबाडाइन कंपनी के फाइनेंस के बारे में सवाल पूछते हैं तभी डिक को पता चलता है कि उस दस्तावेज में गलत लिखा हुआ है। बाहर आते ही कंपनी की हालत को देखकर वो समझ जाता है कि शकुनी मामा और शक्ति चट्टोपाध्याय ने उसे चूना लगाया है। एक आदमी जो नींबू का पेड़ लेकर जा रहा था वो उससे उस नींबू का पेड़ छीन लेता है क्योंकि कंपनी तो अभी चौपट हो चुका है और इसी से ही तो उसका गुजारा होगा। उधर छत के ऊपर शक्ति चट्टोपाध्याय मोनाली के साथ कंपनी को चूना लगाकर जा रहा था। डिक जब उससे कहता है कि हम लोग रास्ते में आ जाएंगे तब वो मोनालिसा को डिक को पचास रुपए देने के लिए कहकर वहां से चला जाता है। डिक घर पहुंचता है और उसकी बीबी उसे जकड़ लेती है। डिक इससे पहले कि उसे कुछ कहता बाहर वो खुदाई का काम देखता है। क्या तुम मेरे लिए गड्ढा खोद रही हो? नहीं नहीं, ये तो हम सबके लिए है, हम सब इस स्विमिंग पूल में नहाएंगे। ओ अच्छा, स्विमिंग पूल का काम भी शुरू कर दिया। हाँ, मैंने नौकरी भी छोड़ दिया ताकि मैं तुम्हें अच्छी तरीके से दे सकूं, मतलब प्यार दे सकूं। अब डिनर में एक पूरे बकरे को हलाल किया जाता है क्योंकि डिक को जो आज प्रमोशन मिला था, जबकि हलाल तो उस बकरे के साथ साथ डिक भी हुआ है। डिक कहता है कि इतना खाना पड़ोसी भी आने वाले हैं क्या? इसी बीच खाना खाने से पहले ही डिक जेन को बता देता है कि उसकी कंपनी डूब चुकी है, यानी वो अभी कंगाल हो चुका है, जिसको सुनते ही उसकी बीवी दुख से पागल हो जाती है क्योंकि उसने भी नौकरी छोड़ दिया है। जानू कोई बात नहीं, मुझे और भी बड़े बड़े कंपनी से कॉल आते हैं। एलोन मस्क तो मेरा दीवाना है, उसकी कंपनी में मैं अगर रहूंगा तो टेस्ला रास्ते पर नहीं बल्कि पानी पर भी दौड़ेगा। अगली सुबह जेन डिक को कोई ढंग की नौकरी ढूंढने के लिए कहती है, लेकिन डिक कहता है कि उसे आज आराम करना है, जिस वजह से जेन खुद ही नौकरी की तलाश में चली जाती है और जाते जाते डिक को घर के कामों को पूरा करने के लिए कहती है। हम डिक के बिजी शेड्यूल को देखते हैं जिसमें वो गुलाटी मारता है, लाइट्स को ऑफ ऑन करता है और ऐसे ही वाहियात काम को करके अपना टाइम पास करता है। अब ऐसे ही दिन गुजरता है और वो कई सारे कंपनी में इंटरव्यू भी देता है। एक कंपनी में जब वो इंटरव्यू देने के लिए जा रहा था तभी कुछ लोग उससे पहले ही वहाँ पर पहुंच जाते हैं। कंपनी में सिर्फ एक ही वैकेंसी थी, इसलिए वो सभी कुत्तों की तरह एक दूसरे के पीछे पड़ जाते हैं। आखिर में सबको हराकर डिक एचआर के केबिन में पहुंचता है। वहीं दूसरी तरफ जेन घर वापस आती है और देखती है कि तब तक उसके घर के सभी घास फूस को म्युनिसिपालिटी वाले उखाड़ कर लेकर जा रहे थे, क्योंकि डिक ने अभी तक घास फूस का पैसा नहीं दिया था। इधर एचआर डिक से कहते हैं, अरे डिक हार्पर, आपको इंटरव्यू देने की क्या जरूरत है? क्या आप मुझे जानते हो? हाँ, आपको कौन नहीं जानता, आप तो वही हो जिसको मनी लाइफ के शो में बात करते हुए पसीने छूट रहे थे। वो देखिए आपसे मिलने के लिए कितने सारे लोग आए हैं। अरे ये सब छोड़िए ना, हम सैलरी की बात कर ले। क्या आपको नौकरी कौन दे रहा है? हमें तो बस आपकी तस्वीर खींचनी है। इसके बाद डिक की तस्वीर खींचकर उसे छोड़ दिया जाता है। घर आते ही उसकी बीवी पूछती है, कैसा रहा तुम्हारा इंटरव्यू? ओ कुछ खास बुरा नहीं, अच्छा खासा प्रैक्टिस हो गया। अगले दिन जेन एक एकेडमी में इंटरव्यू देने के लिए जाती है। देखिए हमारे पास योगा के लिए बाबा रामदेव रखा हुआ है, अगर आप हथकंडी, लतकंडी और चुचकंडी जानते हो तो मैं आपको हमारे कराटे डिपार्टमेंट में भेज सकती हूँ। हाँ, मैं तो आपको बोलना ही भूल गई, मैं तो ये सब कुछ सीख कर ही पैदा हुई थी। जिसके बाद पहले दिन के ट्रेनिंग में ही वो एक औरत के मुंह पर लतकंडी लगाती है और उसे नौकरी से निकाल दिया जाता है।
दूसरी तरफ डिक एक शॉपिंग मॉल में डिटर्जेंट की एडवर्टाइज कर रहा था। हर आते जाते ऐरे गहरे लोगों से वो कहता है कि दूध सी सफेदी निरमा से आई, सबकी पसंद Nirma, washing powder Nirma, washing powder Nirma. इसी बीच वो एक बुढ़िया से कहती है कि माँ जी आप अपनी गंदी कच्छी किस डिटर्जेंट से धोती हो? मैं कच्छी नहीं पहनती। छी, तो फिर तो आप मुंह पर डिटर्जेंट लगा लीजिएगा, सड़ा हुआ टॉयलेट की तरह बास मार रहा है। तभी वो एक औरत को निरमा डिटर्जेंट की एडवर्टाइज करना भूल जाता है, इसलिए वो उसके पीछे पड़ जाता है, जिस वजह से वो औरत उसे जमकर गालियां देती है और उसे भी नौकरी से निकाल दिया जाता है। अब उन दोनों के पास इतने पैसे भी नहीं थे कि वो लोग काम वाली गंगूबाई को भी पैसे दे सके, इसीलिए वो लोग पैसों के बदले में गंगूबाई को घर की कुछ सामान दे देते हैं। इसके बाद वो लोग अपनी कीमती गाड़ी को बेचकर एक खटारा खरीदते हैं और मुफ्त का खाना खाने के लिए एक रेस्टोरेंट पर जाते हैं। वहाँ पर सिर्फ दो डॉलर में भरपेट घास फूस मिलता था। उनके पास नहाने के लिए भी पानी नहीं थी, इसीलिए वो लोग लोगों के बगीचे में जाकर नहाते थे। इधर मुड़ जाओ, इधर मुड़ जा, इधर मुड़ जा, इधर मुड़ जा। जिसके बाद धीरे धीरे वो लोग घर की सभी सामान को कबाड़ खाने में बेचकर अपना गुजारा चलाते हैं। लेकिन आखिर में पूरा घर खाली हो जाता है और अब उनके पास बेचने के लिए कुछ भी नहीं था। डिक कहता है देखो हमारे पास पैसे नहीं हो सकते हैं, लेकिन भगवान ने हमें दो हाथ दिया है जिससे हम भीख मांग सकते हैं और ट्रेन में लोग पैसे भी देते हैं। लेकिन जेन को उसका ये प्लान अच्छा नहीं लगता। अगले दिन डिक जब कुछ चोर उचक्कों के साथ जुआ खेल रहा था तभी वहाँ पर पुलिस पहुंच जाते हैं। देखिए मैं बहुत शरीफ आदमी हूँ और मैं तो यहाँ पर बस पत्तों को देख रहा था। खैर उसके लाख कोशिश करने पर भी पुलिस उसे थाने पर लेकर जाते हैं। दूसरी तरफ जेन पैसों के लिए अपने मुंह पर फेयर एंड लवली की एक्सपेरिमेंट करवाने के लिए आई थी, लेकिन इससे उसका मुंह ऐसे सूज जाता है जैसे कि उसने अपने मुंह पर किसी का लंबा चीज लिया है। डिक उसे कॉल करके अपने साथ हुई दुर्घटना के बारे में उसे बताता है। रात को जेन डिक को छुड़ाने के लिए जेल के बाहर आकर इशारा करती है। हम देखते हैं कि डिक अपने साथ जेल के बाकी सारे कैदियों को भी लेकर आया था। अब जब वो लोग भाग रहे थे तभी वहाँ पर पुलिस भी पहुंच जाते हैं, इसलिए जेल के सभी कैदी जेन के कार के ऊपर टूट पड़ते हैं। हम देखते हैं कि डिक को जेल में काफी अच्छी तरीके से खातिरदारी किया गया है और वो अपने भविष्य के बारे में सोचने के लिए कार में ही रुक जाता है। उस रात वो सभी के घर से घास चुरा कर अपने बगीचे में लाकर बिछाता है। सुबह जब जेन नींद से उठती है तभी वो देखती है कि उसके बगल में एक सड़ा हुआ कुत्ता पड़ा हुआ था और वो और कोई नहीं बल्कि डिक है। वो उसे बाहर गार्डन दिखाने के लिए लेकर जाता है और जेन देखती है कि डिक ने बगीचे की माँ बहन एक करके रखा है। इसी बीच उन्हें एक लेटर मिलती है जिसमें 24 घंटे के अंदर घर को खाली करने को कहा गया था क्योंकि उन्होंने काफी महीनों से घर का लोन नहीं चुकाया था, जिसको देखकर डिक का खून सर पर चढ़ जाता है और वो अपने बेटे के पिचकारी बंदूक को लेकर बैंक लूटने का फैसला करता है। इस नेक काम में उसकी बीवी जेन भी उसकी साथ देती है। वो दोनों बैंक की जगह एक दुकान पर अपने खटारा लेकर खड़े हो जाते हैं। डिक उस दुकान के अंदर जाता है जहाँ पर एक भोला भाला आदमी किताब पढ़ रहा था। वो वहाँ पर एक जूस पीकर उस आदमी के पास जाता है और अपनी जेब से बंदूक को निकालने लगता है।
इसी बीच वहाँ पर उस आदमी की जगह पर एक दूसरा आदमी आ जाता है, लेकिन अभी भी वो अपनी पिचकारी बंदूक को पॉकेट से नहीं निकाल पाता। वो आदमी उसे घूर रहा था और उसकी बीवी गाड़ी के अंदर से उसे ताना दे रही थी, जिसके बाद वो भागकर कार के अंदर आता है और जेन को कार को भगाने के लिए कहता है। हमें पता चलता है कि उसने कोई चोरी नहीं किया, बल्कि जूस पीकर भाग रहा है। खैर इसके बाद वो एक आदमी से पैसे छीनने की कोशिश करता है, लेकिन बदकिस्मती से वो उसका दोस्त निकल जाता है। खैर अगले दिन वो दोनों फिर से अपने इस नेक काम को अंजाम देने के लिए एक दुकान के अंदर घुस जाते हैं। ए सब लोग अपने हाथ पैर ऊपर उठा लो, नीचे झुक जाओ। आ, अरे तुम ठीक हो ना जानू? हाँ मैं ठीक हूँ ठीक हूँ। ए साले तू क्यों झुक रहा है, जा मिल्क शेक बना, वो भी मलाई मारकर। जानू इन केक्स को भी उठा लो, बहुत अच्छी लगती है। कोई चालाकी नहीं करेगा, हम बहुत खूंखार है, आतंकवादी है और जंगली भी। जिसके बाद वो दोनों पेस्ट्री, मिल्क शेक और भरपेट खाने की रॉबरी करके वहाँ से निकल जाते हैं। आगे वो लोग और भी बड़े बड़े चोरियों को अंजाम देकर अपने सभी बिका हुआ सामान को वापस से खरीद लेते हैं। जिसके बाद बड़े ही धूमधाम से उनके बेटे की बर्थडे पार्टी को सेलिब्रेट किया जाता है, जहां पर उनकी घर की नौकरानी गंगूबाई भी डॉलर की कच्छी और ब्रा पहनकर एयर बैलून में तैर रही थी। इसी बीच डिक से उसका एक दोस्त पूछता है कि ग्लोबाडाइन के डूबने के बाद तुम क्या कर रहे हो डिक? हाँ मैं बस नेटवर्क मार्केट में हाथ आजमाया, कुछ नहीं करना पड़ता, तीन लोगों को घुसाओ और उन तीन लोगों को और तीन लोगों को घुसाने के लिए कहो, बस ये समझ लो पैसों की झोल झाल कर रहा हूँ। खैर एक दिन डिक जब टीवी देख रहा था तभी वो न्यूज में देखता है कि उसके कंपनी के सभी लोग नौकरी छूट जाने के बाद गलत गलत धंधों में उतर आए हैं। एक बुढ़िया ने तो अपने घर पर चरस की खेती करना शुरू कर दिया है, दूसरे ने तो घर को कोठा बना दिया है और तीसरे ने तो बीड़ी और बीमल बेचने का धंधा भी शुरू कर दिया है। इन सब को देखकर दुखी होकर डिक जब एक नाइट क्लब जाता है तभी वहाँ पर कंस मामा को देखता है जो वहाँ पर मखमल लड़कियों के साथ अय्याशी करने के लिए आया था। डिक उसे दबोच लेता है और उससे पूछता है, बता हमारे गरीब और लाचारों के बरसों के तपस्या किया हुआ पैसा कहाँ है? कंस मामा कहता है कि शक्ति चट्टोपाध्याय ने मुझे एक भी पैसा नहीं दिया और जल्दी वो इन पैसों को एक बैंक में जमा करने वाला है। अगले दिन वो तीनों शक्ति के सारे पैसों को लूटने के लिए गठबंधन कर लेते हैं। कंस मामा कहता है कि इस बैंक में शक्ति आएगा अपने पैसों को जमा करने के लिए, तब तुम उसके फॉर्म के साथ हमारा फॉर्म बदल देना जिसमें मेरा अकाउंट नंबर लिखा हुआ होगा। अब प्लान के मुताबिक अगले ही दिन वो तीनों बैंक के सामने आकर खड़े हो जाते हैं। वो तीनों शक्ति के पीछे पीछे बैंक के अंदर जाते हैं और जेन किसी तरीके से शक्ति के साथ अपने फॉर्म को मिला देती है, लेकिन थोड़ी देर में वो डिक को बैंक के अंदर देखकर उसका प्लान समझ जाता है। अब शक्ति चट्टोपाध्याय बैंक से जब जा रहे थे तभी डिक उसे गन पॉइंट पर ले लेता है। दरअसल डिक जान चुका था कि शक्ति ने उस फॉर्म पर सिग्नेचर नहीं किया, इसीलिए वो उससे उसके जान के बदले में पैसे मांगता है, जिसमें शक्ति उसे सिर्फ हंड्रेड डॉलर का ही चेक देता है, लेकिन इससे डिक को उसका सिग्नेचर मिल जाता है। अगले दिन शक्ति चट्टोपाध्याय जब अपने घर से निकल रहा था तभी जी न्यूज और न्यूज नेशन की टीम उसे घेर लेते हैं। वो लोग उन्हें इस बात के लिए भाषण देने के लिए कहते हैं कि उन्होंने अपने 40 मिलियन डॉलर अपने कंपनी के एम्प्लॉय और गरीब और लाचार लोगों को किस लिए बांट दिया, जिसको सुनते ही शक्ति समझ जाता है कि डिक ने उसका सिग्नेचर चोरी किया है। खैर इसके बाद डिक और जेन उन सभी एम्प्लॉय को जो ग्लोबाडाइन कंपनी में काम करते थे, उन्हें उनका चेक देता है, जिसको पाकर वो सभी खुशी से उछलने लगते हैं। और दोस्तों, इसी के साथ ही इस मूवी की कहानी खत्म हो जाती है।